बच्पन में आपने बुडिया के वाल तो बहुत खाये होंगे लेकिन आज हम आपको एक ऐसी मशीन दिखाने वाले हैं जिसमें बनती है फुली आटोमेटिक कॉटन केंडी तो आईए पूरी मशीन देखते हैं जो जी आप यह हमारे सामने जो मशीन देख रहे हैं यह फुली आटोमेटिक मशीन जो है कॉटन केंडी बनाती है और यह भाया इस मशीन के बारे में पता है कुछ अजी सर्थ इंडिया में आपने सब कोटन केंडी पहले भी खाय होंगी बुडिया के बाल बोलते हैं पच्प बलते हैं जाता से स्क्रिंड्र जासरी नहीं आपकर 컨 ainda के इसमें आपका एपर्डेंडियों है तिसमें आपके बाठा परशा दिजाइन त्याइन सब्सक्राइड है जिसमें आपके बारा दिजाइन इन एह हैं जा जो हरेंगे को ऩुलीक कर्णा है अपको यह फिद्ट बार यह रोवर्य के इंडर अच्छा यह रोवर्ट मैं लगा दिया थे हो उट ज्या कर दो इतना आख इसमें ऑज़ी लेल से इड़्ली यह अच्छा के संडरिते आए ता अच्छा एंद रोग आख यह त्या पर से शैंसर नहीं अच्छा यह रहुमाई क्या बात है यार कज़ों ये फर्सट है फर्स्ट टैंटियम है ये ये मशीन इस से पहले अभी तर किसी के पास नहीं है तो कहां से मंगवा ये ये मशीन आपने ये सर कहां से आई ये इस इसकी का थोड़ा हुआ ओ अच्छा इसमें डिजाइनिंग ही हो जाती है आप चेक करो, मैं आपको सामने से दिखा देता हूँ यही साथ, यही साथ यह देखो, दूसरा गलर भी आ चुका है यह बनीला फ्लेवर भी यह इसने, अरे हुआ खाली मीठा मीठा भी होगा, टेस्ट भी आएगा यहीं मिलेगा, आपको जो नॉर्मल कोटन कैंडी है हाँ जी बहुत जबरतस्तियाद, बहुत ही बढ़िया और कितनी देर लगती है, अभी तैयार नहीं है? अभी तैयार नहीं है, सर अभी इसका और फ्लावर शेफ दिया जाए इसको अच्छा अभी और शेफ आएगी भाईज में, यह दें, ओहुत जबरतस्त अभी आपको जबरतस्त अच्छा इसका बड़िया चीज है और इसका प्राइस क्या है? 120 एच पड़ेगा, 120 एच तो भाई, कोस्टिंग थोड़ी जादा है क्योंकि देखो, मशीनरी है क्योंकि मशीनरी है और कोस्टिंग इसलिए जादा है, अगर यह मैनूली होता, तो आई थिंग 20-30 रुपर में मिल जाता, बड़ थोड़ा सा हाईजनिक भी है और मशीन की कोस्टिंग में निकालने होती है, रेंट है, सब कुछ है, तो यह तैयार है अब? यह हमारी cotton candy तैयार हो चुकी है, इतनी जादा बड़िया लग रही है और 120 की है नहीं है तो भाई हमारी cotton candy आ चुकी है और काफी बड़िया लग रही है, इसमें आप देखेंगे, भाई यह कौन-कौन सा फ्लेवर है इसमें? इसमें आपको सर यह bubble gum टीष्टा थाजागर रही है यह कौन सा है यह थाणा वणिवानिला और यह और यह आपको स्ट्रॉवर्या आएगा लेकिन खाते इसे हाथ से ही है ना मूह से खालेंके डारेक्ट भी ना सकते सर वू आप जिसकर किसे खाना चाहें गोग और तो मुह किस्टरा नहीं निकल रही कुछ नहीं है बहुती बढ़ी है इसको ना खाने का भी मन नहीं कर रहा है इतनी जादा फ्यारी लग रही है यह इस भी बढ़ी है कॉनसेप्ट है और ही मज़ेदार है एक पर ट्राही करना तो बनता है इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में त टेक के और गुट बाइ